ये जो रेसिपी है बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है और व्रत में हर किसी को पसंद आती है और अगर आप एक कटोरी इसको खाएंगे तो पूरे दिन एनर्जी रहेगी। तो चलिए इसको बना देते हैं और आप एक कमेंट करके ज़रूर बताना कि आइडिया कैसा लगा। सबसे पहले कढ़ाई में दो चम्मच देसी घी को गर्म किया, इसमें थोड़े से काजू और मूंगफली डाले हैं मैंने। कितनी कितनी क्वांटिटी में मैंने सारी चीज़ें ली हैं आप नीचे इंग्रेडिएंट देख सकते हैं। इन दोनों को हमें हाई फ्लेम पर चलाते हुए अच्छे से भून लेना है, जलाना नहीं है, बस हल्का सा रोस्ट करना है। दोनों चीज़ें हमारी भुन गई हैं तो घी से इनको निकाल कर प्लेट में रख लेंगे। अब इसी गर्म घी में डालेंगे हम एक कच्चा आलू और साथ ही साथ इसमें थोड़ी सी चीज़ें और डालेंगे। पहले हम आलू को अच्छे से घी में भून लेंगे। यहाँ पर मैं कढ़ाई को कवर नहीं करूँगी, बिना कवर करे ही इन आलूओं को अच्छे से पका लूँगी। इनको हमें हाफ पकाना है, पूरा नहीं पकाना है। यहाँ पर आलू को हाई फ्लेम पे पकते पकते पाँच मिनट हो गए हैं, ये हाफ फ्राई हो चुका है। इसमें डालूंगी मैं हरी मिर्च, एक टमाटर। मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं और अगर आप टमाटर नहीं खाते हैं तो टमाटर को स्किप कर सकते हैं। टमाटर डालने के बाद इसको अच्छे से चलाना है और चलाते हुए अब मैं इसमें डाल देती हूँ आधा कप साबूदाना, जो कि व्रत में अधिकतर खाया जाता है। आधा कप सामक के चावल, कहीं-कहीं इनको भगर भी बोलते हैं। आप इन दोनों चीज़ों को आपस में अच्छे से मिलाते हुए मिक्स कर लीजिए। मिक्स करने के बाद अब इसमें डालूंगी मैं पानी। तो पानी की मात्रा थोड़ी ज़्यादा ही डालेंगे क्योंकि ये जो भगर है ना, ये ज़्यादा पानी एब्जॉर्ब करता है। तो लगभग मैंने इसमें पाँच कप पानी डाला है, यानी कि मैंने आधा कप साबूदाना और आधा कप भगर लिया है, तो उनके लिए पाँच कप मैंने पानी डाला है। डालूंगी आधा चम्मच व्रत वाला नमक। नमक आप स्वाद के हिसाब से डालिए, जैसा खाते हो वैसा आप नमक डालिए। अब मैं इसको कवर करके अच्छे से पकाऊंगी। इसको पकने में लगभग 10 से 15 मिनट लगेगा। तो फ्लेम मैंने मीडियम कर दी है। मीडियम टू लो फ्लेम पे इसको 15 मिनट तक पकाएंगे। बीच-बीच में चलाते रहेंगे जिससे ये अच्छे से पकता रहे और ये जले भी ना। और अगर आपको लगे कि पानी आपका कम हो रहा है तो आप इसमें पानी और ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर ये देखिए हमारा व्रत का बहुत ही बढ़िया खाना बनके तैयार हो गया है। इसको आप क्या नाम देंगे, इसको आप क्या बोलेंगे, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। मैं तो इसको बोलती हूँ मिक्स खिचड़ी, वो भी व्रत वाली। इसको आप कीजिए गरम गरम सर्व। इसको आप दही के साथ खा सकते हैं या फिर आप इसको किसी भी व्रत वाली चटनी के साथ भी खा सकते हैं। नहीं अगर कुछ भी ना हो तो इसको आप ऐसे ही कर सकते हैं एंजॉय। बहुत बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है और बहुत बहुत ज़्यादा ये हेल्थी होती है। तो आप शिवरात्रि के पावन अवसर पर इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और कैसी लगी आपके घर में सबको ये रेसिपी प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलेंगे आपके साथ अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो। आप सबको महाशिवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं। नमस्ते।